Hello friends, welcome back to my channel. आज आपके लिए हम टू इन वन रेसिपी लेकर आए हैं। आप इसे breakfast में भी खा सकते हैं, चाय के साथ में खा सकते हैं। टेस्ट बहुत अलग होगा। हमने एक ही चीज़ को दो तरीके से बनाया है और दोनों में ही इसका टेस्ट भी अलग है सेम चीज़ से। और आप इसे एक महीने तक स्टोर करके रख सकते हैं। ज़रूरी नहीं आपको एयर टाइट कंटेनर में रखा, जैसे चाहे वैसे रख सकते हैं। ये एक महीने तक ख़राब नहीं होती है। आप चाहे तो इसे सफ़र में ले जा सकते हैं। इसका ये जो मसाला है ये ना दाल का है, वही आलू का तो है ही नहीं, अलग है। ज़रूर ट्राई करना। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर आपको एक प्लेट चाहिए, इसमें आपको लेनी है नमकीन। तो यहाँ पर चाहिए बीकानेरी सेव। छोटी सी कटोरी लेना ताकि दो बड़े चम्मच ही जितने आए। रतलामी सेव लिए हैं और ये हमने लिया है एक मिक्सचर और इसी के साथ में है ये है आलू भुजिया। तो यहाँ पर है हमारे पास में खट्टा मीठा मिक्सचर, तो वो भी हम ले लेते हैं। और उतना ही आपको लेना है मूंग की दाल वाली नमकीन। आप इसमें कोई भी नमकीन अपनी पसंद से ऐड कर सकते हैं, स्किप कर सकते हैं। अब इसे हम एक मिक्सर जार में डाल देते हैं। ये हमने दो दो बड़े चम्मच करके लिया है ना, ये काफ़ी हो जाता है। और यहाँ पर इसमें आपको डालना है एक चम्मच चीनी। चीनी कोई इसको मीठा टेस्ट नहीं देती है, बड़े बहुत ही माइनर सा हल्का सा आता है, बहुत अच्छा लगता है। और एक चम्मच चाट मसाला, क्योंकि इस नमकीन में नमक तो होता ही है तो नमक हम अलग से ऐड नहीं करेंगे, चाट मसाला में काफ़ी होता है। और एक चम्मच सौंफ पिसी हुई हो तो वो ले सकते हो और साबुत हो तो भी ले सकते हो। अब आपको इससे दरदरा पीसना है। तो यहाँ पर इसे हमने पीस कर तैयार कर लिया है। इस तरीके से हो जाएगी और इतना तक आपको करना है। हल्का हल्का सा दाना रहना चाहिए। एक बाउल में आप इसे निकाल लेना। और फिर हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर और थोड़ा सा चिली फ्लेक्स। चिली फ्लेक्स आपके पास में नहीं है तो आप स्किप कर सकते हो, थोड़ा सा रेड चिली पाउडर और ऐड कर सकते हो। इसे आप मिक्स कर लेना। अभी यहाँ पर आप देखेंगे थोड़ा सा ड्राई है, तो यहाँ पर आप इसमें डालेंगे थोड़ा सा घी। घी को आप दो से तीन चम्मच तक ऐड कर सकते हैं। बेसिकली आपको इसे हल्का सा, ताकि आप इसको इजीली होल्ड कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा घी ऐड मत करना, थोड़ा सा। तो यहाँ पर इसे आप हाथ से अच्छे से मिक्स करोगे ना तो ज़्यादा इजी रहेगा, ताकि घी इसमें अच्छे से मिक्स हो जाए ना। और यहाँ पर ये है ना, थोड़ा सा अगर आप इसको बाइंड करोगे ना तो हाथ में हल्का सा इस तरीके से होने लगेगा। बस इतना ही आपको करना है। तो यहाँ पर ये हो गया है। अब इसमें और टेस्ट के लिए और खुशबू के लिए आप ना इसमें थोड़ी सी कसूरी मेथी ऐड कर देना। हरा धनिया, हरी मिर्च बिल्कुल भी नहीं डालनी है, उससे इसकी वैलिडिटी कम हो जाती है, चार से पाँच दिन बस। कसूरी मेथी को ऐसे रब करके डाल देना, मिला देना उसे। और यहाँ पर ये हमारा नमकीन का मसाला यानी कि फिलिंग बनकर तैयार हो गई है।
आपने कचौड़ी या भरवा मठरी कई तरीके से खाई होगी, बट क्या कभी आपने नमकीन की फीलिंग वाली खाई है? ज़रूर ट्राई करना। तो यहाँ पर डो लगा लेते हैं चार कप मैदा, नमक स्वाद अनुसार, और इसमें चार कप मैदा गई है ना तो इसमें जाएगा दो चम्मच भर के रिफाइंड ऑयल। ये हमने बड़ा चम्मच लिया है तो रेगुलर स्पून से दो स्पून रहता है। और स्पून से आपको लेना है दो चम्मच घी, और इसमें जाएगी थोड़ी सी अजवाइन, एक तिहाई चम्मच अजवाइन, और हाथों पे इस तरीके से रब करके आप इसमें डाल देना। अब सभी चीज़ों को आपको अच्छे से मिक्स करना है। चार कप मैदा में ना, जैसे एक कप यदि आप मैदा लेते हो ना तो उसमें एक चम्मच ही जाएगा। अब वो हाफ स्पून रिफाइंड ऑयल भी जाएगा और हाफ स्पून घी जाएगा, तो ऐसे करके वो एक चम्मच जाता है। दो कप में तो एक चम्मच रिफाइंड ऑयल, एक चम्मच घी, हमेशा यही रखना। अब यहाँ पर हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसका डो तैयार करेंगे। और यहाँ पर हमारा डो लग चुका है। डो कैसा रखना है? डो आपको ज़्यादा टाइट मत रखना, वरना फिलिंग करने में दिक्कत आएगी। तो जिसे पूड़ी का लगाते हो ना, उससे थोड़ा सा टाइट लगाना बस। ऑयल लगा के दस मिनट के लिए रख देना और फिर यहाँ पर उसको हल्का सा नीट और कर लेना। तो यहाँ पर ये तैयार हो गया है। अब इसमें से हम पेड़े तैयार करते हैं। तो अभी यहाँ पर थोड़ा सा ये बड़ा ले लेते हैं और ये इस तरीके से हो जाएगा। और अब इसको हम बेल कर तैयार करेंगे। तो यहाँ पर हम प्लेटफॉर्म को पहले क्लीन कर लिया है और इस पर हम इसको बेल कर तैयार करेंगे इस तरीके से। आपको यदि बेलने में दिक्कत हो तो फिर आप थोड़ा सा ऑयल यूज़ कर सकते हैं। मैं आपको फास्ट फॉरवर्ड में दिखा रही हूँ, वरना वीडियो बहुत लंबा हो गया था। अब यहाँ पर इसकी एक बहुत ही थिन लेयर आपको लगानी है, ज़्यादा नहीं करना। तो पर थोड़ा सा छोड़ देना और हल्का सा प्रेस कर देना। अब सिंपली आपको इसे रोल करना है इस तरीके से, हल्के हाथ से प्रेस करके, ज़्यादा नहीं करना है, हल्का सा पानी लगा देना और इसे आपको इस तरीके से थोड़ा सा कर लेना, किनारे बंद करके आप इसको रोल करना। आपको कट करना है तो कम से कम आपको डेढ़ इंच में इसको कट करना है। हाथों पर इस तरीके से लेके प्रेस कर देना, ये हो जाएगा तैयार। और इसी तरीके से हम और भी बनाकर तैयार कर लेंगे। आपको लगेगा ये इतना ड्राई मसाला होता है तो ये निकलेगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता। इसका भी एक तरीका है, जब इसको फ्राई करेंगे वो आगे मैं आपको आगे बता दूंगी। इससे भी ऐसे ही बनाएंगे। प्रेस करने से क्या होता है, थोड़ा सा ये सेट हो जाता है। और इस तरीके से इसको रोल करके और लास्ट में हल्का सा पानी का हाथ लगा के और बंद कर देना, किनारों को बंद कर देना और रोल कर देना और कट करके तैयार कर लेना। यदि आप ये सोचेंगे आप इसको ज़्यादा पतला कट करोगे तो फिलिंग निकलने के चांसेस होते हैं, बाकी इतना करोगे तो आराम से बन जाते हैं। हल्के हाथ से प्रेस कर देना और सिंपली बस इसी तरीके से बाकी बनाकर तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पर ये हमने कुछ बना के रख लिए हैं, साइड में कटोरे में ले लेते हैं थोड़ी सी मैदा, इसमें डालते हैं पानी और आपको इसका एक बिल्कुल पतला घोल बनाना है, एकदम थिक नहीं बनाना है, एकदम रनिंग कंसिस्टेंसी वाला घोल आपको तैयार करना है।
तो यहाँ पर ये घोल इस तरीके से तैयार हो गया है। अब करना क्या है, एक ही इसमें से लेना, हल्का सा डिप करना, निकाल के डायरेक्ट आपको कढ़ाई में डाल देना है। तो यहाँ पर ऑयल चेक कर लेते हैं। ये ऑयल बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, थोड़ी देर सिकने के बाद में ऊपर आना चाहिए। यदि ये ज़्यादा गर्म होगा ना तो क्या होगा, ये बाहर से सिक जाएंगे, अंदर से कच्चे रह जाएंगे। इसलिए जितना आप जैसे मठरी वगैरह बनाते हो ना, मठरी है, समोसे हैं, जितना आप गैस को रखते हो ना उसी हिसाब से आपको इसकी फ्लेम को रखना है। और डालते वक्त यदि ये थोड़ा सा चिपक भी जाते हैं ना तो आप इसको आराम से करोगे ना, आराम से ही अलग हो जाता है। और बीच बीच में पलटते हुए आपको इसे अच्छा गोल्डन ब्राउन फ्राई करना है। कलर पहले से चेंज हो गया है, बट फ्लेम का ध्यान रखना। अच्छा रिजल्ट चाहिए तो फ्लेम को मीडियम टू लो ही रखना। फर्स्ट बैच हो गया है, सेम प्रोसेस से हमें सेकंड बैच भी फ्राई करना है। यदि फ्लेम तेज़ होगी ना तो ये खाने में भी खस्ता नहीं लगेगा। और आप इसे फ्राई करने के बाद में ऐसे ही रख लेना थोड़ी देर के लिए, जब तक पूरी तरह ठंडे नहीं हो जाते हैं। तो हो गए हैं तैयार। अब यहाँ पर कचौड़ी तैयार करेंगे, mini kachori. तो इस तरीके से रोल करके इसमें से हम इसके पेड़े कट कर लेंगे। तो आपको ज़्यादा डो नहीं लेना है, सिंपली जितना पूड़ी बनाने के लिए रखते हो ना वैसे ही रखना। और हाथों पर ही या फिर बेल कर भी कर सकती हो, आपको इसे थोड़ा सा थिन रखना है। और ये इस तरीके से मसाला बीच में रख के और इस तरीके से आप इसको किनारों से जोड़ते हुए बंद कर देना। बंद आप इसे अच्छे से कर देना ताकि ये कढ़ाई में खुले ना। बंद करने के बाद हाथों पर इस तरीके से इसको गोल कर लेना। बस ये ऐसे ही हम इसको सेकेंगे, इसे आपको बेलना नहीं होता है। दूसरा भी ध्यान रखना, ऐसे ही करना है क्योंकि कढ़ाई में जाके भी फूलती है। तो आप ये ना सोचे कि हम छोटी छोटी बनाएं तो बहुत ही छोटी छोटी कचौड़ी बन जाएगी, कढ़ाई में जाके भी फूलती है। तो यहाँ पर ये इस तरीके से हम भरकर तैयार कर लेंगे और फिर हम इसको फ्राई करेंगे। तो ये दूसरी भी तैयार हो गई है। अब यहाँ पर हम कढ़ाई में इसको डाल देते हैं। सेम प्रोसेस से फ्लेम को रखना है लो, लो फ्लेम पर आप इसको सेकना। और हल्का सा इस तरीके से ऑयल डाल दोगे ना इसके ऊपर तो ये ऊपर से भी अच्छे से फूल जाती है। कचौड़ियों को अच्छे से सिकने देना, आराम से खस्ता होने देना, दोनों ही साइड से बीच बीच में पलटते हुए। आप यहाँ पर देखेंगे एक भी कचौड़ी खुली नहीं है, ऊपर से इस तरीके से होने लगती है। थोड़ा सा आपको इस तरीके से लाइन दिखने लगेंगी क्योंकि हमने इसको बेला तो है नहीं। मार्केट में भी जो mini kachori आती है ना वो इसी तरीके से बनती है। तो यहाँ पर कचौड़ियाँ सेककर तैयार हो गई हैं, अच्छा सा कलर आ गया है इसका, इन्हें भी हम निकाल लेते हैं।
कचौड़ियों को कभी भी आप ढककर ना रखें बनाने के बाद में। बाद में तो ये ठंडा हो जाए तो आप जैसे चाहें वैसे रख सकते हैं, क्योंकि स्टोर करने वाली कचौड़ियाँ हैं। तो ये सिक कर तैयार हो गई है। इसे भी हम यहाँ पर लगा देते हैं। तो अब शाम की चाय के साथ में हो, चाहे सुबह की चाय हो, आप ये ज़रूर बनाना। जब ये पूरी तरह से ठंडा हो जाए सभी चीज़ें, तो ज़रूरी नहीं आपको एयर टाइट कंटेनर में रखनी है। आप सिंपली इसे किसी भी प्लास्टिक के डिब्बे में या कांच के उसमें रख सकते हो, ख़राब नहीं होगी एक महीने तक। आप यहाँ पर देखेंगे बिल्कुल भी ऐसा नहीं कि इसके ऊपर बबल्स आ गए हैं, ये अच्छे से सिकी नहीं है, बिल्कुल अच्छे से सिक गई है और बहुत ही क्रिस्पी बनती है। अपने घर पर चाय के साथ में ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करना। पसंद आए तो लाइक करना मत भूलना और फैमिली फ्रेंड्स के साथ में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। ये टेस्टी रेसिपी कमेंट करके ज़रूर बताना। Thank you.